S Muralidhar का रातों रात तबादला कर दिया गया। इसे बोलते हैं classical hit and run injustice of the Bharatiya Janata Party government. Judiciary के खिलाफ भारतीय जनता पार्टी की दबाव व बदले की राजनीति का पर्दाफाश हो गया। पूरे देश ने देखा कि कल 26 फरवरी 2020 को Delhi High Court की खंडपीठ के जज Justice S Muralidhar व जस्टिस तलवंत सिंह जी ने दंगा भड़काने में भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की भूमिका को पहचान कर उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज करने के आदेश दिए। दिल्ली पुलिस को कानून और संविधान के अनुरूप कार्यवाही करने का आदेश दिया। इस आदेश की प्रति एक बार फिर हम आपको प्रेस विज्ञप्ति के साथ भेज रहे हैं। केंद्र सरकार के सबसे प्रमुख वकील और मोदी जी के चहेते आदरणीय तुषार मेहता जी ने तो यहां तक दलील दे डाली कि इस समय नामित अपराधियों को जिनके वीडियोज और भड़काऊ भाषण कोर्ट के अंदर दिखाए गए, वो कौन थे? एक थे भारत सरकार के केंद्रीय मंत्री, एक थे भारतीय जनता पार्टी के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, एक थे Kapil Mishra और लक्ष्मी नगर से भारतीय जनता पार्टी के दूसरे विधायक आर्य। इन चारों के जब वीडियो दिखाए गए, पहले तो भारत सरकार के वकील ने कहा कि उन्होंने वीडियोस देखे ही नहीं। आखिर में दोनों न्यायाधीशों को वो वीडियो कोर्ट में दिखाने पड़े और कोर्ट में देखने के बाद भारतीय जनता पार्टी की सरकार की दलील ये थी कि भाजपा के नेताओं पर भड़काऊ भाषण देने और नफरत फैलाने के मुकदमे दर्ज करने के लिए उचित समय नहीं है। Justice S Muralidhar की अध्यक्षता वाली Delhi High Court की खंडपीठ ने स्पष्ट आदेश दिया कि कल तक यानी आज तक 24 घंटे के अंदर इन वीडियोस के आधार पर भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के खिलाफ एफआईआर दर्ज हो, भारतीय दंड संहिता इंडियन पीनल कोड की धाराओं के अनुरूप। परंतु हुआ क्या, रातों रात आनन फानन में न्याय मंत्रालय ने भाजपा नेताओं को बचाने के लिए Justice S Muralidhar की Delhi High Court के न्यायाधीश के तौर से ही ट्रांसफर कर दी। पूरा देश अचंभित है, लेकिन मोदी शाह जी की सरकार दुर्भावना, कुत्सित सोच एवं निरंकुशता से ग्रस्त है। एक मजबूत व स्वतंत्र जुडिशरी न्यायपालिका इस देश की रीढ़ की हड्डी है। हमारे देश के इतिहास में देश की न्यायपालिका ने कई अवसरों पर इस देश के नागरिकों और देश के संविधान की रक्षा की है। यद्यपि ऐसा पहली बार हो रहा है कि कोई सरकार सत्ता के नशे में इतनी चूर हो कि वह इस देश के संविधान, इस देश की न्यायपालिका, इस देश के नागरिकों, उन सब के विश्वास को, विश्वास को कमजोर करती जा रही है। प्रधानमंत्री जी एवं माननीय Amit Shah जी, भारतवर्ष के लोग आपसे तीन सवाल पूछते हैं। पहला सवाल, क्या मोदी सरकार को यह डर था कि यदि भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की स्वतंत्र और निष्पक्ष जांच हो जाएगी तो दिल्ली की हिंसा, आतंक, अफरा तफरी, मिली भगत और षड्यंत्र का पर्दाफाश हो जाएगा? सवाल नंबर दो, निष्पक्ष व प्रभावशाली न्याय सुनिश्चित किए जाने से रोकने के लिए आप कितने और जजों को ट्रांसफर कर देंगे? नंबर तीन, क्या आपके पास अपनी ही पार्टी के नेताओं द्वारा दिए गए विषैले बयानों को उचित ठहराने का कोई और रास्ता नहीं था, इसलिए आपने जस्टिस मुरलीधर को ही ट्रांसफर कर दिया, जिससे पुलिस को आपकी, जिन्होंने पुलिस को आपकी पार्टी के नेताओं की जांच का आदेश दिया था। भारतवर्ष के सब देशवासियों से हम याद दिलाना चाहेंगे कि भाजपा सरकार की न्यायपालिका पर अनर्थक दबाव डालने तथा बदला लेने का यह पहला मामला नहीं है। याद करिए कि गुजरात के दंगों में मोदी जी और Amit Shah जी के खिलाफ वकील रहे Supreme Court के प्रसिद्ध जूरिस्ट श्री गोपाल सुब्रमण्यम की सीधे Supreme Court के जज के तौर पर नियुक्ति को मोदी सरकार ने रोक दिया था। इसके बावजूद कि Supreme Court के कोलिजियम ने उन्हें Supreme Court का जज बनाने का निर्णय लिया था, उस निर्णय की भी परवाह मोदी जी और शाह जी ने नहीं की थी। याद रहे जब उत्तराखंड में कांग्रेस की सरकार को जबरदस्ती गिराने और राष्ट्रपति शासन लगाने का मामला उत्तराखंड की न्यायपालिका में गया और जस्टिस के एम जोसेफ की खंडपीठ ने मोदी सरकार के राष्ट्रपति शासन लगाने के निर्णय को खारिज कर दिया, तो उसके बाद जब Supreme Court के कोलिजियम ने जस्टिस के एम जोसेफ को Supreme Court का जज बनाने की, बनाने का निर्णय लिया तो मोदी सरकार ने उसे रोक कर रखा। Supreme Court के कोलिजियम को यह निर्णय शायद एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार दोहराना पड़ा, अगर मुझे सही याद है। और महीनों तक Supreme Court के जज के तौर पर नियुक्ति रोके रखी गई, क्योंकि उन्होंने शायद मोदी सरकार के राष्ट्रपति शासन लगाने के नाजायज निर्णय को खारिज किया था। मैं ये भी याद दिलाना चाहता हूं कि वो न्यायाधीश जस्टिस अखिल कुरैशी, जिन्होंने 2010 में Amit Shah जी को जेल भेजा था, उनकी Supreme Court के कॉलेजियम के द्वारा किए गए नियुक्ति के निर्णय को भी इसी प्रकार से मोदी सरकार ने रोक कर रखा था। मैं ये भी याद दिलाना चाहता हूं कि जब शेल कंपनियों का जो निर्णय Delhi High Court की आ, सीनियर जज जस्टिस गीता मित्तल ने जब कर दिया और जिससे मोदी सरकार शायद आहत हुई, तो उसके बाद उनका भी ट्रांसफर होकर वो जम्मू कश्मीर भेज दी गई थी। ये अकेला मामला नहीं, जस्टिस ताहिल रमानी का मामला हमने हाल में ही देखा। ऐसा लगता है कि एक सुनियोजित षड्यंत्र है, जहां जहां न्यायपालिका संविधान की रक्षा करेगी, जहां जहां न्यायपालिका सरकार पर अंकुश लगाएगी, जहां जहां न्यायपालिका नागरिकों के अधिकारों की रक्षा करेगी, जहां जहां न्यायपालिका गलत फैसलों पर निर्णय देगी, तो न्यायपालिका के जजेस को भी अब मोदी सरकार बदले की भावना से या उनका तबादला करेगी या उनकी तरक्की और नियुक्तियों को रोक लेगी। दोस्तों, भाजपा सरकार एवं उसके नेता 2019 में अपनी चुनावी जीत के नशे में चूर हैं। उन्हें याद रखना चाहिए कि इस देश के नागरिकों ने उन्हें सेवा के लिए चुना है, शासन के लिए चुना है, ना कि जनता को डराने और धमकाने के लिए और लोगों को गुलाम बनाने के लिए। लेकिन वो ये भूल जाते हैं कि भारत की न्यायपालिका केवल एक सिद्धांत का पालन करती है और वो सिद्धांत है सत्यमेव जयते। अंत में सदैव सत्य की विजय होती है। ये उन्हें जानना चाहिए सरकार को। प्रधानमंत्री, गृह मंत्री और उनकी सरपरस्ती में काम करने वाले न्याय मंत्रालय और कानून मंत्रालय से हमारा वादा है कि आप कितनी भी झूठी खबरें फैलाएं, आप कितना भी कितना भी जबरदस्ती करें, जोर डालें, परंतु सत्य सामने आकर रहेगा।